Hello friends, welcome to our YouTube channel. आज का हमारा फर्स्ट लेक्चर है industrial relation, labour laws and social security in India पे। तो फर्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे Industrial relations. तो बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा है कि अच्छा Industrial relations पढ़े कहाँ से, तो रेफरेंस के लिए मैं तो ये बुक सजेस्ट करूँगा, ये Industrial Relation by Pearson. However हम लोगों ने ऑलमोस्ट ये देखिए एक दो तीन चार पाँच बुक्स कवर कर रखे हैं, और ऐसा नहीं है कि ये पांच बुक्स का कंपाइलेशन आपको दे देंगे पीडीएफ में और उसी को पढ़ पढ़ के लेक्चर सुना देंगे। हम लोग इसमें से जो रेलेवेंट प्रोविजंस है, जो रेलेवेंट चीज़ें हैं, उसको एक्सट्रैक्ट किए हैं और उसका लेक्चर बना के आपको पढ़ाएंगे डिटेल में। और ऐसा नहीं होगा कि अगर इसमें कोई फैक्ट्स या कोई चीज़ों पर क्वेश्चन आया तो आप उसको मिस कर जाइएगा। तो लेक्चर्स बहुत ही कंप्रिहेंसिव होने वाला है और बहुत ही to the topic EPFO exam के टॉपिक पे ही होने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। लेक्चर शुरू करने से पहले दो चार पॉइंट्स फैक्ट्स होने वाले हैं इस लेक्चर में। आप देखेंगे कि बहुत सारे फैक्ट्स भी बताए गए हैं, तो ऐसा नहीं है कि आपको सारे फैक्ट्स का रट्टा मारना शुरू कर देना है। ये पता चला सुबह उठे और रट्टा मार रहे हैं कि अच्छा ये सर ने दे दिया है, इसको नोट्स को पूरा रट्टा मार लेना है। ऐसा नहीं करना है, आपको सिर्फ पाँच छः बार इसको रिवाइज करना है। आप इसको रिवाइज कर लीजिएगा तो आपके दिमाग में वो बैठ जाएगा और जब भी आप ऑप्शंस देखेंगे तो आप उसको ईजिली से आइडेंटिफाई कर पाएंगे। क्योंकि यहाँ वहाँ आपको मेंस में ऐसा नहीं लिखना आ रहा है कि अच्छा ये थ्योरी इसने बताया था तो इसका पूरा डिटेल में अगर नाम मिस कर गए तो आधा नंबर कट जाएगा, ऐसा होने वाला नहीं है। आपको सिर्फ आइडेंटिफाई करना है। क्वेश्चंस हम लोग साथ ही साथ डिस्कस करेंगे। क्वेश्चंस मैंने इसमें दिए हुए हैं, वो क्वेश्चंस थ्योरी जो पढ़ा रहा हूँ उससे अलग हैं, उससे एडिशनल थ्योरीज से एडिशनल क्वेश्चंस हैं और उसको मैं नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगा ताकि आपका वो होल कंप्रीहेंसिव वो एक लेक्चर हो जाए और वो पूर कोई भी फैक्ट्स और कोई भी क्वेश्चंस आपका छूटे नहीं। तो क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं और नीचे कमेंट करना है। साथ ही साथ आप कमेंट में और भी क्वेश्चंस जो है वो भी ऐड कर सकते हैं, जिससे कि ये होगा कि नेक्स्ट लेक्चर में हम वो क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर्स। सबसे पहला टॉपिक ये हमारा है लेक्चर वन का, Industrial relations. तो Industrial relation अगर हम अगर कोई गधा है उसको समझाना है, उसको कुछ नहीं पता है, let's say कि एल के जी का बच्चा है या फिर एल के जी का बच्चा को तो नहीं समझा सकते, लेकिन फाइव सिक्स का बच्चा है तो उसको अगर समझाना हो Industrial relation तो उसको कैसे समझाएंगे, तो वो मैं बता दे रहा हूँ। उसके बाद फिर आप देखते हैं कि साइंटिस्ट लोगों ने क्या बोला है उसके बारे में। तो Industrial relation ऐसा है कि एक इंडस्ट्री है, जैसे let's say ये एक इंडस्ट्री है, तो उसमें जो मेजर प्लेयर्स हैं उनके बीच में जो इंटरेक्शन है उसी को Industrial relation बोलते हैं। तो यूजुअली जब जो Industrial relation में ये तीन चीज़ें आती हैं, एक तो एम्प्लॉयर्स आ जाते हैं और एक एम्प्लॉइज आ जाते हैं और क्योंकि इंडस्ट्री को हमारे गवर्नमेंट कंट्रोल करता है तो एक गवर्नमेंट भी एक फैक्टर आ जाती है, क्योंकि या तो गवर्नमेंट कंट्रोल कर रहा है या फिर गवर्नमेंट जो रूल्स बना रहा है वो भी कंट्रोल कर रहा है। तो यूजुअली अगर सिंपलिस्टिक डेफिनेशन बताएँ Industrial relation का तो बोलेंगे कि ये तीन पार्टीज हैं, इनके बीच में जो भी रिलेशनशिप है या जो भी इंटरेक्शन हो रहा है तो उसको हम Industrial relation कहेंगे। और लेकिन अब फिर सवाल आता है कि अच्छा ये तो पता चल गया कि Industrial relation क्या है, इतना सिंपल है तो इसको पढ़ने की ज़रूरत क्या है, ये साइंटिस्ट लोग बोल क्यों रहे हैं ये सब इतना टफ लैंग्वेज में ये सारी चीज़ें, और इसको याद करने की क्यों ज़रूरत है। तो ये आपको ध्यान देने वाली बात है कि UPSC जब भी आइडेंटिफाई करता है कि हमको ये क्वेश्चन पूछना है तो वो साइंटिस्ट पे इसलिए फोकस करता है ताकि उससे पता चल जाए कि हाँ ये बच्चा है ना उसी फील्ड का है। अगर वो लेबर फील्ड का है, अगर वो Labour Laws पढ़ा है तो उसको यूजुअली वो साइंटिस्ट के नाम वो थ्योरी और टेक्स्ट में पता होते हैं और वो बहुत ही उसके लिए बहुत ईजी होता है। अगर जैसे आप साइंस पढ़े हैं तो आपके लिए न्यूटन बहुत ही फेमिलियर टर्म है, वैसे ही Labour Laws अगर जो पढ़ा है उसके लिए फ्लैंडर वैसा ही टर्म है, तो वो उसको पता होता है, तो वो उस टाइप के क्वेश्चन देता है ताकि वो थोड़ा सा जो जैसे दिया हुआ है डिजायरेबल क्वालिफिकेशन, वो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन वाले को एडवांटेज हो जाए। तो आपको आपको ये नहीं करना है कि Labour Laws का कोर्स करना शुरू कर देना है, आपको बस ये आपको वही बन जाना है कि हाँ हमको तो आता है से, इसलिए आप सिर्फ साइंटिस्ट का नाम और उसका डेफिनेशन रख लीजिए और बाकी तो हम बताएंगे ही कि क्या बोले हैं। तो दो चार हम देख लेते हैं इसमें डेफिनेशन, जैसे कि लेबर डिक्शनरी बोलता है relationship between employers and employees. यहाँ देखिए कि एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉइज के बीच में ही रिलेशनशिप बोला है और यहाँ पे स्टेट या गवर्नमेंट मिसिंग है, तो वो सब चीज़ें हम निश्चय डिस्कस करेंगे। फिर जैसे डेल योडलर बोले हैं जो, this is very important. Flanders जो बोले हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्लैंडर्स बोले हैं study of institution of job regulation, job regulation की स्टडी को हम Industrial relation बोलेंगे। जो आईएलओ बोला है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। टी डॉन टी डॉनलॉप का जो भी आपका जो भी स्टेटमेंट होगा Industrial relation के बारे में वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि एक टाइप से this is the most one of the most famous personality of this field. तो ये इनके इनका स्टेटमेंट तो आपको पता होना ही चाहिए। तो ये हम डिटेल में इसका मॉडल भी पढ़ेंगे, लेकिन जो इन्होंने बोला है कि industrial societies necessarily create industrial relation defined as a complex inter relationship among, देखिए इन्होंने तीन चीज़ें इंक्लूड किया है, मैनेजर्स यानी एम्प्लॉयर्स, वर्कर्स और agencies of government. Agencies of government बहुत सारे हो सकते हैं, रेगुलेटरी बॉडीज या फिर रूल्स लॉज ये जो बन रहे हैं वो भी एक टाइप से एजेंसीज ऑफ गवर्नमेंट है जो कंट्रोल कर रहे हैं। तो आपको ये नहीं करना है कि सारा एकदम से याद कर लेना है, आपको जैसे है कीवर्ड्स याद करना है, जैसे कि हाँ Industrial relationship में डेल योडलर ने जो रिलेशनशिप बताया है या फिर लेबर डिक्शनरी ने जो बताया है उसमें स्टेट पार्ट मिसिंग है, तो वो आपको पता चल जाएगा एक टाइप से, और चार पांच बार आप पढ़ेंगे तो वो आपको आइडिया लग जाएगा। अब देखिए इधर एक किसी ने बोला है कि the study of the process of control of work relations, इसको बोला है वर्क में जो रिलेशनशिप है उसका कंट्रोल कौन करेगा, उसको उसका स्टडी करेंगे, कैसे कंट्रोल ले रहा है कोई उस वर्क रिलेशनशिप का, तो उसका स्टडी करने को हम Industrial relation कहेंगे। तो ये, ये मैंने क्वेश्चन दिया है, ये इधर नहीं है, तो ये, ये आपको करना क्या है कि आपको जाना है कहीं भी आपका जो टेक्स्ट बुक है वहाँ सर्च करना है या फिर कोई भी और सोर्सेज से सर्च करना है, और इसका आंसर, सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको उस तरीके से खोजना है ताकि आपका रिवीजन भी हो जाएगा और साथ ही साथ आपको न्यू इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगा। तो उसका साथ ही साथ आप नोट्स बनाते रहिए और अपने नोट्स में ऐड करते रहिए। इससे आपका एक तो आपका इंटरेस्ट भी जगेगा इसमें और आपको एक्स्ट्रा नॉलेज भी मिलेगा, क्योंकि आप अगर हेगल का स्टेटमेंट खोजने जाते हैं तो आपको दो तीन स्टेटमेंट और आप पढ़ लिए तो इससे आपका वैल्यू एडिशन हो जाएगा। तो ये तो बातें हो गई डिफिनीशन की। डिफिनीशन को जैसे आपने पाँच छः डिफिनीशन पढ़ लिया तो आप देखते हैं कि डिफिनीशन, ये पाँच छः डिफिनीशन पढ़ा तो एक कंक्लूजन तो होना चाहिए, क्योंकि सब लोग बोले हैं कि डिफरेंट डिफरेंट, जैसे किन्होंने बोला कि आ, सिर्फ study of worker and employees, किन्होंने बोल दिया कि इंस्टीट्यूशन और कैसे रूल्स बन रहे हैं उसका स्टडी है, तो आखिर है क्या? तो ऐसा है ना कि पहले जब शुरू में जब इंडस्ट्री बहुत ही सिंपलिस्टिक फॉर्म में था तो Industrial relation को हम लोग सिंपली एम्प्लॉयर और एम्प्लॉइज के रिलेशनशिप के बारे में टाइप में अंडरस्टैंड करते थे, क्योंकि उस समय ना गवर्नमेंट इसमें कोई इंटरफेयर करता था। अगर आप कैपिटलिस्ट सोसाइटी के बारे में सोचेंगे भी तो उस समय ऐसा था कि कैपिटलिस्ट सोसाइटी या फिर फ्री मार्केट में बिलीफ रखा जाता था और ऐसा माना जाता था कि आपको इंडस्ट्रीज या फिर जो भी इंडस्ट्रीज है उसमें कोई इंटरफेयर नहीं करना है, मार्केट खुद से अपना इनविजिबल हैंड ऑपरेट करता है और वो बहुत ही फेयर होता है। तो उस समय रूल्स वगैरह कंट्रोलिंग वगैरह नहीं थी इंडस्ट्रीज पे, तो वो सिंपल एम्प्लॉयर और एम्प्लॉइज के बीच में जो रिलेशनशिप है तो उसको उसके बारे में स्टडी करते थे। अब लेटर जब जैसे ही जैसे इंडस्ट्री बड़ा होने लगा तो एम्प्लॉयर तो आपको नौकरी दे रहा है, तो एम्प्लॉयर के पास बहुत ज़्यादा पावर है, वो आपको नौकरी से भगा भी देगा। तो लोग यूनियन एम्प्लॉइज जो थे उनके पास कोई पावर नहीं था। जो बोला जाता है ना कि एकता में ही बल है, उसी तरह उन लोगों ने समझा कि एकता में ही बल है, तो उन लोगों ने यूनियन बनाना शुरू कर दिया। तो यूनियन बनाने लगे तो फिर वो यूनियन भी एक टाइप से टर्म आने लगा। जब ये लोग यूनियन बनाने लगे तो एम्प्लॉयर लोग भी अपना मैनेजमेंट का यूनियन बनाने लगे, तो वो भी टर्म एक टाइप से इंक्लूड हो गया। अब लेटर अब जब देखा गया कि अब इतना बड़ा वो कंपनी हो गया है कि अगर कंपनी में स्ट्राइक होता है तो आपका पूरा पब्लिक डिस्टर्ब हो जाता है। ऐसा आप देखेंगे कहीं भी स्ट्राइक हो रहा है, कोई कंपनी कोई लेबर ऑर्गेनाइजेशन बंद कर रहा है फैक्ट्री, तो वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ फैक्ट्री बंद करते हैं, वो बंद कर देते हैं, चक्का जाम कर देते हैं, स्ट्राइक कर देते हैं, तो वो पूरा इकोनॉमिक एक्टिविटी ही बंद कर देते हैं। और उस इकोनॉमिक एक्टिविटी अगर बहुत बड़ी कंपनी है तो उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ता है पूरे इंडियन इकोनॉमी पे, तो वो एक टाइप से आपका होलिस्टिक पूरा इंडिया पे इम्पैक्ट करने वाला एक टाइप से इशू बन गया। तो उस समय आपको क्या हुआ कि गवर्नमेंट को भी इंटरवीन करना जरूरी पड़ गया, तो एक टाइप से गवर्नमेंट भी आ गया इस रोल में। तो आप ये सारा स्टेटमेंट पढ़ लीजिए, बेसिकली यही बताया गया है इन स्टेटमेंट्स में। साथ ही साथ ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आप खोज के इसको करिए और नीचे कमेंट कीजिए, एक साथ आप कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन नंबर वन टू जितना भी क्वेश्चन है इसमें। तो ये तो बातें हो गई कि हाँ डेफिनेशन Industrial relation आपको समझ में आ गया होगा कि हाँ क्या होता है एक सिंपलिस्टिक टर्म, और in the language of scientists भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपसे चेक किया जाएगा कि आप Labour Laws के स्टूडेंट हैं कि नहीं, तो ये क्वेश्चन तो आपको डाला ही जाएगा। ये क्वेश्चन और थ्योरी, थियोरेटिकल जो पर्सपेक्टिव होता है वो जब बाद में हम डिस्कस करेंगे तो वो दो क्वेश्चन आपका आएगा ही आएगा, जब चेक करना होगा कि आपके पास ये डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है या नहीं। तो अब देखते हैं aspects of industrial relations. Aspect का मतलब होता है एक टाइप से नज़रिया। जैसे आपने Industrial relation तो पता चल गया कि आपका ये है, तो किस नज़रिए से आप उसको देखेंगे कि हाँ हाँ जैसे कि ये कोई आदमी है तो उसको आप देखते हैं तो एक टाइप से नज़रिया होता है कि ये ख़राब आदमी है या अच्छा आदमी है। वैसे ही अगर इस सब्जेक्ट को हम देख रहे हैं तो किस नज़रिए से देखेंगे, तो इसको यूजुअली दो नज़रिए से देखा जाता है। एक देखा जाता है कोऑपरेशन के नज़रिए से, यानी कि जो <clears throat> एलिमेंट्स हैं, एम्प्लॉइज़ हैं या और जो एम्प्लॉयर्स हैं उनके बीच में कोऑपरेशन का नज़रिया है, तो उसको बोलेंगे ये कोऑपरेशन वाला नज़रिया, या फिर कॉन्फ्लिक्ट वाला नज़रिया, तो उसको बोलेंगे। वो डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि अगर कोऑपरेशन हो रहा है तो कोई तो बात ही नहीं है, कोई सारा इंडस्ट्री स्मूथली चल रहा है, प्रोडक्शन बहुत स्मूथली बढ़ रहा है, तो उसको ज़्यादा डिस्कस करने का ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि वो तो एक टाइप से आइडियल सिचुएशन है, उसको आप पढ़ के भी क्या कीजिएगा। ऐसा जहाँ एकदम से आइडियल सिचुएशन होता है उसको पढ़ा भी नहीं जाता है। ये पढ़ सकते हैं कि हाँ आइडियल सिचुएशन क्यों है। कन्फ्लिक्ट को हम यूजुअली ज़्यादा डिटेल में पढ़ते हैं कि हाँ कन्फ्लिक्ट हो क्यों रहा है, इसका सॉल्यूशन क्या है। तो जब इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट टॉपिक हमारा आएगा तो ये सारा बहुत ही अच्छे से और डिटेल में देखेंगे। देखिए आप धीरे-धीरे पता चल रहा है कि क्या-क्या सब टॉपिक्स हमको इस पूरे लेक्चर सीरीज में या पू-, पूरे जो कोर्स है उसमें हमको पढ़ने की ज़रूरत है। तो जैसे इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक टॉपिक आ गया तो आपको वो पढ़ने की ज़रूरत है। जैसे अभी यूनियन की बात आ गई थी पहले कि यूनियन बनाने लगे, एकता में बल है, तो उसको आपको पढ़ने की ज़रूरत है। जैसे एक क्वेश्चन आता है, ये, ये क्वेश्चन यहाँ से रिलेटेड नहीं है तो ये भी आप सॉल्व कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए। ऐसे सारे क्वेश्चन यही हैं जो आपके इधर जो पढ़ाया गया है उससे अलग हैं, ताकि आपका जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें आपका वैल्यू एडिशन हो सके। साथ ही साथ जो आप कमेंट में एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करेंगे तो वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो ये बात हो गई, ये नज़रिया हो गया। अब, अब जो सब्जेक्ट है उस पर मेन इम्पैक्ट किस किस चीज़ों का पड़ता है। जैसे Industrial relation है तो Industrial relation हमने मान लिया कि गवर्नमेंट, एम्प्लॉइज़ और एम्प्लॉयर के बीच में रिलेशनशिप है। तो अब इस पे इम्पैक्ट किस किस चीज़ का पड़ सकता है, इस इनके बीच में जो रिलेशनशिप है या खटास है मिठास है या जो भी है, तो उस पर किस किस चीज़ों का इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो सबसे पहला इसमें फैक्टर्स आ जाता है इंस्टीट्यूशनल फैक्टर। जहाँ भी आपका वर्ड इंस्टीट्यूशनल आ जाता है तो इंस्टीट्यूशनल एक टाइप से बोला जाता है इंस्टीट्यूशन। ये आपका डिटेल में पॉलिटी में बताया जाएगा कि हाँ इंस्टीट्यूशनल का मीनिंग क्या होता है। तो इंस्टीट्यूशनल जब भी बोला जाएगा तो आपको जैसे जो लॉज हैं, पॉलिसीज़ हैं या फिर जो इंस्टीट्यूशंस बनाए गए हैं, जैसे सीएजी एक टाइप से बोला जाता है कि एक इंस्टीट्यूशन है, सुप्रीम कोर्ट एक टाइप से बोला जाता है इंस्टीट्यूशन है, they are the institution to enforce the democracy या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। तो इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स जब भी आ जाएगा तो लॉज से जो भी रिलेटेड टॉपिक आपका होता है तो वो तो आपका आएगा ही। तो एक टाइप से इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स लॉज तो आपके ये रिलेशनशिप को डिटरमाइन करेंगे ही। ऐसा अगर लॉ बना हुआ है कि हाँ आपका जो अगर एम्प्लॉइज है तो एम्प्लॉइज को मिनिमम इतना पैसा तो देना ही है, तो एक टाइप से रिलेशनशिप को ये इम्पैक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है, बिल्कुल ही कर रहा है। वैसे ही अगर आपका इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन, अगर आपका जैसे इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन जो वर्ड है इसको भी ध्यान से समझने वाली बात है। जैसे कैपिटलिस्ट, सोशलिस्ट और कम्युनिज्म, ये तीन टाइप्स के कोई भी सोसाइटी इन तीन टाइप्स में हो सकता है ऑर्गेनाइज। कम्युनिज्म अभी कहीं भी नहीं है, लेकिन ऐसे बोला जा सकता है कि हाँ कम्युनिस्ट जो बोला जाता है तो वो भी बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको हिस्ट्री में गौरव सर पढ़ाएंगे, लेकिन एक टाइप से देख लेते हैं कि इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है। कैपिटलिस्ट सोसाइटी में आपको माना जाता है कि मेन एम है हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन जब मेन एम होगा तो आपको एम्प्लॉयर जो होंगे उनको ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, तो एक टाइप से रिलेशनशिप पे इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ये तो बहुत सिंपल सी बात हो जाती है। वैसे ही अगर कम्युनिस्ट है तो उसमें आपका जो है स्टेट कंट्रोल करता है सारा मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, तो एक टाइप से आपका एम्प्लॉइज जो हैं, एम्प्लॉइज यूनियन रूल करते हैं, तो एक टाइप से ये आपका एम्प्लॉइज यूनियन एक टाइप से हावी हो गया। तो ये इकोनॉमिक फैक्टर ऑब्वियसली आपका मैटर करेगा ही करेगा। वैसे ही टेक्नोलॉजिकल फैक्टर की बात आ जाती है। टेक्नोलॉजिकल फैक्टर मतलब जैसे आपका जैसे ये आपका कोई फैक्ट्री चल रहा था, आप let's say बनाने वाले थे, कुछ मूर्ति बनाते हैं, अब एम्प्लॉयर ने एक मैकेनाइजेशन लगा दिया और उसमें अब मूर्ति जैसे आप हाथ से बनाएंगे वो अगर कोई भी चीज़ तो उसको तो टाइम लगेगा, और मूर्ति आप दस बना रहे हैं वो हज़ार मूर्ति आपका मैकेनाइजेशन या फिर ऑटोमेशन के कारण वो बनने लगा। तो उससे क्या होगा कि आपका एम्प्लॉयर एम्प्लॉइज़ का वो या तो उनका सैलरी घटाएंगे या फिर काफ़ी इम्पैक्ट हो सकता है, वो सारा हम इकोनॉमी में पढ़ेंगे, लेकिन एक टाइप से आपको आइडिया लग गया कि हाँ इसका तो रिलेशनशिप पे इम्पैक्ट पड़ेगा ही। उसी तरह से आपका पॉपुलेशन का भी इम्पैक्ट पड़ता है। अगर पॉपुलेशन ज़्यादा है तो लेबर ज़्यादा हो गया तो उससे उससे भी जैसे एक को भगा भी देंगे तो दूसरा आप आराम से हमको मिल रहा है एम्प्लॉइज़, तो उससे आपका इम्पैक्ट तो पड़ेगा ही। रिलीजन एंड कस्टम्स, इसको भी हम लोग डिटेल में देखते हैं। जैसे इंडिया का एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे इंडिया में जब ब्रिटिशर्स आए थे तो बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं कि इंडिया में फैक्ट्री लग गया, इतना सारा सब्जुगेशन का प्रैक्टिस था, लेकिन फिर भी लोग उसको अपोज क्यों नहीं कर रहे थे। तो यहाँ पे रिलीजन एंड कस्टम का एक बहुत बड़ा रोल यहाँ पे समझ में आता है, क्योंकि जो इंडिया में जो सोसाइटी थी जो बनी हुई थी वो कस्टम हो गई थी। जो यहाँ पे ब्राह्मणिकल जो स्ट्रक्चर बना हुआ था उसमें आपको कस्टम बना गया दिया गया था कि हाँ आपका कोई सब्जुगेशन करेगा तो उसको उसका जस्टिफिकेशन भी ऑलरेडी अवेलेबल था कि आपने बहुत ही बुरा काम किया है पिछले जन्म में, तो इसलिए आपका सब्जुगेशन हो रहा है। तो आधा टाइम तक तो उन जो अनपढ़ लेबर थे उनको ये नहीं समझ में आ रहा कि अगर ब्रिटिशर्स या फिर कोई कंपनी वाले एक्सप्लॉइट कर रहे हैं तो उनको लग रहा था कि पिछले जन्म में हम बुरा काम किए हैं तो उसी का नतीजा है। तो एक टाइप से ये तो हो गया आपका रिलीजन एंड कस्टम। तो इससे ये क्या होगा, इससे ये हुआ कि आपको एम्प्लॉयर का अथॉरिटी मिल गया कि हाँ ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लॉइट करेंगे और बाहर उधर से आपका कोई भी पुश बैक नहीं आएगा। वैसे ही अगर सोसाइटी बहुत ही ज़्यादा let's say of German society की बात करें तो वहाँ भी बहुत ज़्यादा आत्मसम्मान ये सब वाली बातें आती हैं, तो फिर वहाँ का सोसाइटी का अलग ही इंटरप्रिटेशन होगा इसका। ये सारी बातें हो गई। वैसे ही अब डिस्कस करते हैं पॉलिटिकल फैक्टर्स। पॉलिटिकल फैक्टर्स इसलिए मैटर करता है कि जैसे एक एग्जांपल आप सुनते होंगे कि हाँ ब्रिटिश ब्रिटेन में लेबर पार्टी है, तो लेबर पार्टी है तो एक नाम सुन के ही आपको लगता हो कि लेबर पार्टी है तो लेबर को तो प्रमोट करेगी। इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे। हालांकि जो अभी का लेबर पार्टी है वो ऐसा नहीं है कि लेबर यूनियन को ही एकदम प्रमोट करते हैं, लेकिन एक टाइप से नाम से ये एक एग्जाम्पल है, क्योंकि जब ये लेबर पार्टी फॉर्म हुआ था तो एक टाइप से ये लेबर यूनियन से ही इनका इसका जन्म था। तो पॉलिटिकल फैक्टर इम्पैक्ट करेगा ही, जिसका जन्म लेबर यूनियन से ही है वो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ हद तक उसको सपोर्ट करेगा ही करेगा। अगर कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बन रही है तो वो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है वो यूनियन का हेल्प करेगी ही, ऐसे कानून लाएगी ही जो थोड़ा ना थोड़ा उसके बेनिफिट के लिए होगा ही होगा। तो पॉलिटिकल फैक्टर्स इसमें डिस्कस करने का ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है। अब गवर्नमेंटल गवर्नमेंटल फैक्टर्स आ जाती है, जैसे कि industrial policy, labour policy, economy policy, five year plan. जैसे ये गवर्नमेंट लॉन्च करती है तो ये गवर्नमेंट फैक्टर्स भी आपका है। इसको हम लोग जब आफ्टर इंडिपेंडेंस पढ़ेंगे, ज़्यादा से सारा पॉलिसीज़ पढ़ेंगे, फाइव ईयर प्लान पढ़ेंगे, तो उसमें डिटेल में आपको पता चलेगा कि कैसे ये फैक्टर्स इम्पैक्ट किए हैं Industrial relation को। ये तो सारी बातें हो गई। अब इसके बाद आप ये क्वेश्चंस भी कर लीजिए। इसमें क्वेश्चन है कि पैटर्न ऑफ द टेक्नोलॉजी इन कौन से फैक्टर्स में लाई करता है। Pattern of the technology institutional factor है, इकोनॉमिक है, गवर्नमेंटल है, या फिर नन ऑफ द अबव है।
देखिए इसमें ध्यान देने वाली बात है, मैंने टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स डाला नहीं है, तो आप देखिए इसका क्या आंसर होता है, नीचे कमेंट कीजिए। अब, अब बात आती है approaches to the industrial relation and theoretical perspective. तो ये बहुत ही, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया कि ये आपका कोर, कोर माना जाता है, कोई भी सब्जेक्ट का कोर होता है, तो ये आपके सब्जेक्ट का कोर है। ये, ये आपका ये बता रहा है कि अगर कोई भी सब्जेक्ट है तो उसको किस अप्रोच से पढ़ें। तो इस किस अप्रोच से पढ़ें ये अभी भी बोला मैंने तो आपको समझ में नहीं आया होगा। मैं इसको थोड़ा, जिन लोगों ने ये थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव पढ़ा है उनको तो पता होगा, लेकिन जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है उनके लिए मैं ये बताता हूँ कि जैसे थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव ऐसे हुआ, जैसे एक हमारा टॉपिक है ज्योग्राफी, एक साइंटिस्ट आए, ये बोले कि ज्योग्राफी में हमारा कुछ पढ़ना नहीं है, ज्योग्राफी में जो मैप में जो एंट्रीज दिए हुए हैं सिर्फ उसी को डिस्क्राइब किया हुआ रहेगा, उसी को हम मानेंगे ज्योग्राफी में और उसी को पढ़ना चाहिए। तो ये एक बात हो गई। दूसरे साइंटिस्ट आए, वो बोले कि नहीं, जो प्रोसेसेस हैं, अगर आपका वॉल्केनो हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये, ये इसका स्टडी करेंगे, उसको हम ज्योग्राफी मानेंगे। तो ये एक टाइप का उनका पर्सपेक्टिव हो गया, एक इनका पर्सपेक्टिव हो गया। वैसे ही एक तीसरे साइंटिस्ट आए, बोले कि तुम सब बेवकूफ़ हो, ये सब पढ़ने से क्या फ़ायदा है, ये सब तो ऑलरेडी जो है इन्वायरमेंट में ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड है, हम इसको एक टाइप से साइंटिफिक, मतलब जैसे न्यूटन ने फॉर्मूला दिया ना G M M by R square, वैसे ही कुछ फॉर्मूला बताएंगे कि आपका सब कुछ पढ़-, पता चल जाएगा कि हाँ ये पहाड़ बन रहा है तो कैसे ये इस फॉर्मूले से बन रहा है, तो ऐसा फॉर्मूला डिवाइस करके बताएंगे, तो इनका कुछ पर्सपेक्टिव है। तो उसी को बोला जाता है अप्रोचेस, कि कैसे कैसे अप्रोचेस से हम इस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं। तो उसी में आप देखते हैं सबसे पहला आता है आपका यूनिटरी पर्सपेक्टिव। यूनिटरी पर्सपेक्टिव शुरू करने से पहले दो चीज़ें का ध्यान देना है हमें। पहली बात तो ये कि पर्सपेक्टिव जब भी हम पढ़ेंगे तो हमें जो कीवर्ड्स या जो लैंग्वेज यूज हुआ है उसको एकदम से रिलीजियसली फॉलो करना है। ऐसा नहीं है कि अगर मैनेजमेंट बोला गया है तो आप उसको यूनियन वर्ड यूज कर दें या फिर उससे मिलता जुलता कोई शब्द यूज कर दें, ऐसा नहीं है आपको, क्योंकि ये एक टाइप से टेक्स्ट हैं, ये टेक्स्ट हैं, एक टाइप से हिस्ट्री है। हिस्ट्री में ये जो बोला गया है एक टाइप से गीता हो गया ये, कि जो बोला गया है उसी को एग्जैक्टली वैसा लिखना है। जैसे कि अगर श्लोक है आपका गीता में तो ऐसा नहीं है कि अगर कोई उसमें जो एक वर्ड है जिसका सेम मीनिंग हो सकता है कोई दूसरे वर्ड से, तो उसको रिप्लेस कर दिए और श्लोक बोल दिए, तो फिर वो एक टाइप से आप समझ सकते हैं कि वो एक टाइप से बनेगा नहीं। तो उसी तरह से आपका अगर इस जो बताया गया है इसमें, तो जो वर्ड यूज़ किया गया है आपको वही वर्ड यूज़ करना है। तो आपको ये अच्छे से पढ़ना है और ये लाइन बाय लाइन पढ़ना है कि हाँ ये लिखा हुआ है तो इसका यही मीनिंग होगा, क्योंकि ये डिस्क्रिप्टिव टेस्ट नहीं होने वाला है, आपको वर्ड लिखना नहीं है, तो आपको कीवर्ड्स पहचानने होंगे।
यहाँ पे आपको जो कीवर्ड्स बोले गए हैं इसमें बहुत सारे कीवर्ड्स होंगे और सारे कीवर्ड्स आपको नोट्स बना लेना है और सारे कीवर्ड्स को पहचानना है। ये तो बात हो गई पहली बात। और दूसरी बात ये है कि हमारा जब भी थ्योरी पढ़ेंगे, थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव, तो एक पर्सपेक्टिव एक टाइप से एक तरह से सोचने वाले एक साइंटिस्ट नहीं होंगे, उसमें आप दो तीन चार पांच साइंटिस्ट का नाम हो सकता है, लेकिन कोई एक साइंटिस्ट होंगे जो जिन्होंने बहुत ही ज़्यादा ग्राउंड ब्रेकिंग वर्क किया होगा, जिनको फादर ऑफ that perspective भी मानेंगे या फिर बोलेंगे कि इन्होंने बहुत ज़्यादा वर्क किया है, या फिर यहीं से इनके ही सोच से ये पर्सपेक्टिव का शुरुआत ही हुआ है, तो वो बातें भी रहेंगी। तो वो उनका नाम आते ही आपको आपके दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए कि अच्छा ये यूनिटरी पर्सपेक्टिव, तो अच्छा ये इनका नाम ही होगा इसमें। तो ये सारी बातें हो गई। तो अब स्टार्ट करते हैं यूनिटरी पर्सपेक्टिव। यूनिटरी पर्सपेक्टिव में क्या बोल रहा है? यूनिटरी पर्सपेक्टिव बोल रहा है इसमें दो प्लेयर्स की बात हो रही है, एक बात हो रही है वर्कर्स की, या फिर उसको यूनियन भी बोल सकते हैं, और या फिर मैनेजमेंट या फिर एम्प्लॉयर की। तो ये बोल रहा है कि इन दोनों के बीच में कोई कन्फ्लिक्ट है ही नहीं। क्यों कोई कन्फ्लिक्ट नहीं है? ये बोल रहे हैं कि दोनों का एम क्या है? दोनों का एम ये है कि प्रॉफिट मैक्सिमम हो। तो प्रॉफिट मैक्सिमम कैसे हो सकता है? इफिशियंसी। इफिशियंसी जब मैक्सिमम होगा तो प्रॉफिट मैक्सिमम होगा, तो वर्कर को भी बेनिफिट होगा और मैनेजमेंट को भी बेनिफिट होगा। तो ये एक तरह से सोचने के का तरीका है कि अगर ऐसा सिचुएशन है तो दोनों के बीच में इनहेरेंट कॉन्फ्लिक्ट है ही नहीं। तो जैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वो भी सब पढ़ लेते हैं, management and workers are having same objective, दोनों का एक ऑब्जेक्टिव है तो इसलिए कॉन्फ्लिक्ट कुछ है ही नहीं। अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट है भी तो उसको एनॉमली यानी कि वो एक टाइप से एक्सेप्शन टाइप का है या फिर कुछ ऐसा है जो कि होना नहीं चाहिए। Management and workers both have the common objective of, ये सारी बातें मैंने डिस्कस कर दी है, आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिए। जैसे हाई इफिशियंसी वर्ड हो गया, हाई प्रॉफिट वर्ड हो गया, तो ये सब कीवर्ड्स हैं इस थ्योरी के, ये सब आपको पता होना चाहिए। ये लिखा हुआ है conflict between them is anomaly, तो ये आपका कीवर्ड्स है। जब भी आप नोट्स बनाएंगे तो ये अगर वर्ड नहीं लिखा है आपने तो फिर आपका नोट्स इनकम्प्लीट है, तो आपको ये वर्ड लिखना है। जैसे ये लिखा हुआ है implicitly underlines H R M approaches, H R M हम आगे पढ़ेंगे तो देखेंगे कि एचआरएम में भी कुछ ना कुछ ये पहलू की का डिस्कशन हुआ है। तो ये सारे कीवर्ड्स है, ये आपके नोट्स में होने चाहिए। तो ये आपका डिस्कशन हो गया एक टाइप से। ये क्वेश्चंस भी हैं, ये क्वेश्चंस आप सॉल्व करिएगा तो कुछ और भी नॉलेज मिलेगा, और ये हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस भी करेंगे ताकि आपका वैल्यू एडिशन हो जाएगा, कुछ और भी जानेंगे हम लोग यूनिटरी पर्सपेक्टिव के बारे में। तो दूसरा अब बात होता है आपका प्लूरलिस्टिक पर्सपेक्टिव। प्लूरलिस्टिक पर्सपेक्टिव क्या है? इसको माना जाता है कि ये यूनिटरी पर्सपेक्टिव का जस्ट अपोजिट है। उसने बोला क्या कि इन दोनों के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट है ही नहीं, लेकिन ये बोलेगा कि इन दोनों के बीच में ऐसा है ना कि ये दोनों का नेचर ही ऐसा है ना कि इन दोनों के बीच में लड़ाई होना ही होना है। एक टाइप से आप हिरन का एग्जाम्पल ले सकते हैं। हिरन एक हिरन है तो एक शेर है, मतलब इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होगा ही। यहाँ पे एक टाइप से ये बोल सकते हैं कि शेर हमेशा हिरन को खाएगा ही, लेकिन ऐसा बात का यहाँ डिस्कशन नहीं हुआ है। ये बस बात का डिस्कशन हुआ है कि दोनों के बीच में लड़ाई होगा ही, एक जैसे दो भाई हैं उन दोनों के बीच में लड़ाई होना ही है। तो अब इसमें कैसे लड़ाई होगा, क्या होगा, क्यों कन्फ्लिक्ट है, तो वो हम देख लेते हैं। जैसे कि वर्कर्स हैं, वर्कर्स का मेन एम क्या है कि उनका ज़्यादा वेजेस ज़्यादा हो, ठीक है। और मैनेजमेंट क्या है, मैनेजमेंट या फिर कंपनी, उनका एम क्या है कि उनका प्रॉफिट ज़्यादा हो। तो ये बोल रहे हैं कि देखिए अगर आप मैनेजमेंट अगर स्ट्राइव कर रही है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का, तो वो कैपिटलिस्ट थ्योरी में भी आप पढ़िएगा, जब तो उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं रह जाता है वेजेस रिड्यूस करने के अलावा। जब बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव मार्केट हो जाता है तो वेजेस रिड्यूस करने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं होता है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का। ये आप कम्युनिस्ट थ्योरी में भी पढ़िएगा और ये आप इकोनॉमी भी पढ़िएगा तो उसमें भी आप डिटेल में जानेंगे। तो ये एक टाइप से अगर प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है तो वेज रिड्यूस करना ही होगा, तो वेज रिड्यूस होगा तो वर्कर का एक टाइप से क्या हो रहा है इसमें, इसका नुकसान हो रहा है, तो एक टाइप से इन दोनों के बीच में इनहेरेंट कॉन्फ्लिक्ट है। तो ये वही यहाँ पे बोला भी गया है आप, लेकिन आपको कीवर्ड्स जो हैं डाइवर्जेंट इंटरेस्ट जैसे बोला गया है या फिर conflict as a natural outcome, तो ये सारे कीवर्ड्स हैं, ये आपको पता होना चाहिए। ऐसे अगर लिखा हुआ है तो आप उसको दूसरा पर्सपेक्टिव भी लेकिन ऐसे बोल सकता है, लेकिन जब ऐसा वर्ड का चू को चूज किया गया है तो आपको एकदम याद आ जाना चाहिए कि अच्छा ये प्लूरलिस्टिक पर्सपेक्टिव है, तो इसको आपको ध्यान से दो तीन बार पढ़ना है ये टेक्स्ट। ये इसीलिए मैं इसको बार बार बोल रहा हूँ कि इसको आपको समझना ही नहीं है, इसको टेक्स्ट को भी कीवर्ड्स जो हैं इसमें उसको आइडेंटिफाई भी करना है। तो ये बोला कि sub system of social system and made of two divergent group, दो डाइवर्जेंट, एक मैनेजमेंट है एक ट्रेड यूनियन है, दोनों का अलग अलग इंटरेस्ट है। और इसके अलावा यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसपे पिछले साल, पिछली बार जब एग्जाम हुआ था तो उस पर क्वेश्चन पूछा भी गया था। ये देखिए, both parties strive to exercise economic as well as political power. यहाँ पे देखिए इकोनॉमिक ही नहीं पॉलिटिकल पावर के लिए भी दोनों पार्टीज स्ट्राइव कर रहे हैं कि हाँ कंट्रोल किसका हो इस इंडस्ट्रियल रिलेशनशिप में, political as well as economic. तो ये बातें हो गई। अब बाकी सारे पॉइंट्स आप पढ़ लीजिए, ट्राई कीजिए ये क्वेश्चन सॉल्व करने का। ये क्वेश्चन सॉल्व करिएगा तो और भी आपको ज़्यादा नॉलेज मिलेगा और उसका इसको सॉल्यूशन हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे तो आपको वैल्यू एडिशन भी हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं हमारा।
इसमें ये आखिरी वाला लाइन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको मैं इसलिए बता ही दे रहा हूँ कि focus should be on how to handle it rather than how to avoid it. मतलब दोनों के बीच में कंफ्लिक्ट है तो ऐसा नहीं करना है कि हाउ टू अवॉइड इट, कैसे वो कंफ्लिक्ट अगर हो रहा है तो उसको कैसे हैंडल किया जाए उस पर फोकस करना चाहिए। तो ये कीवर्ड्स हो गए। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप सीख जाएँ कि कीवर्ड्स क्या होते हैं, उसको कैसे आइडेंटिफाई करें, और क्योंकि क्वेश्चंस जो आते हैं वो कीवर्ड्स पे ही होते हैं। रेडिकल पर्सपेक्टिव, तो ये रेडिकल पर्सपेक्टिव बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये ऑलमोस्ट सबको पता रहता है, तो अगर आपको नहीं पता है तो ये आपका डिसएडवांटेज होगा। तो इसलिए हम इसको अच्छे से डिस्कस कर देते हैं कि ये एक टाइप से मार्क्स को बोला जाता है रेडिकल, रेडिकल जो भी मार्क्स के थ्योरीज हैं वो उसको रेडिकल माना जाता है, क्योंकि उन्होंने एक टाइप से प्रोपाउंड किया है कि violent, violent overthrow of the current system, जो करंट सिस्टम है उसका वायलेंट ओवरथ्रो। तो एक टाइप से ये आइडिया ही रेडिकल है कि हाँ वायलेंस के साथ ओवरथ्रो कर रहे हैं, तो एक टाइप से रेडिकल आइडिया ही मानेंगे। जो भी रेडिकल आपके ग्रुप्स हैं इंडिया में भी, तो उनका भी क्या है, वो एज ए मीन्स वायलेंस ही यूज करते हैं। तो ये आपका इसमें बोला क्या गया है, तो ये एक टाइप से जो कम्युनिज्म का थ्योरी है वही सेम है कि आपका जो कैपिटलिस्ट थियो जो सिस्टम ही है ना, वो इनहेरेंटली वर्कर के लिए एक टाइप से वर्कर के एक्सप्लॉइटेशन के लिए ही बना है। जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है वो वर्कर के एक्सप्लॉइटेशन के लिए ही बना है, और अनटिल अनलेस जो वो ओवरथ्रो नहीं होगा इस सिस्टम का, वो एक्सप्लॉइटेशन इनएविटेबल है, वो होता ही रहेगा मैनेजमेंट के द्वारा वर्कर का, ठीक है। और इसमें ये भी बोला गया है कि और ये डिटेल में हम लोग जब कम्युनिज्म आपको गौरव सर पढ़ाएँगे तो वो डिटेल में डिस्कस करेंगे इस थ्योरी का। आपको बस ये कीवर्ड्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। इसमें जो society and conflict between labour and management is simply part of it, तो ये आपको ध्यान देना है। तो उसके बाद आप देखते हैं इसमें एक बात और भी बोली गई है कि temporary accommodation to this conflict according to radicals. देखिए यहाँ पे रेडिकल्स का यूज किया गया है, इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ मार्क्स है, इस, इस थ्योरी को प्रोपाउंड करने वाले और भी बहुत सारे साइंटिस्ट हैं। तो according to my do more than controlling employees in their exploitation exploited position and secure the stability of the system that continues to fair favor employers. जैसे कि अगर कोई भी आदमी ये कुछ एकोमोडेशन कर रहा है, मतलब कि जैसे आ, मैनेजमेंट या फिर वर्कर में बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो गया, तो जैसे दोनों बार्गेन कर रहे हैं एक दूसरे के बीच में कि अच्छा ये वर्कर बोला कि हमको दस हज़ार वेज बढ़ाओ, मैनेजमेंट बोला कि दस हज़ार वेज बढ़ा देंगे तो प्रॉफिट ही नहीं होगा कुछ, तो एक काम करो पाँच हज़ार वेज बढ़ा देते हैं। तो इनका मानना है कि ये सब जो टेम्पररी अकोमोडेशंस हैं, एक टाइप से ये क्या हुआ, ये एक टाइप से बार्गेनिंग हुआ, ये टेम्पररी एक टाइप से अकोमोडेशन है जो कॉन्फ्लिक्ट को दूर करने वाला, ये इनका ज़्यादा रोल नहीं है, ये सिर्फ एक्सटेंड करते हैं और ये एक टाइप से stability, secure the stability of a system that continues to favour. इस सिस्टम में आपका अभी भी एम्प्लॉयर को फेवर किया जा रहा है, इवन आफ्टर जो ये जो अप्रोचेज हैं, जो आपका एकोमोडेशन डाला जा रहा है, उसके अलावा भी इसमें फेवर किसको मिल रहा है, एम्प्लॉयर को फेवर मिल रहा है। <coughs> अब देखते हैं ट्रस्टीशिप, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसको प्रोपाउंड करने वाले हमारे और कोई नहीं महात्मा गांधी हैं। तो उनका क्या मानना है, महात्मा गांधी जैसे कि माना जाता है कि बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस पर्सन थे, इसलिए तो उनका क्या मानना था, उनका मानना था कि जो आपका जो कैपिटल है या फिर जो इंडस्ट्री है, उनका मानना था कि ये जो इंडस्ट्री या जो कैपिटल है एक टाइप से ये गॉड गिफ्ट है, ये God gift to the human civilization है, इसका किसी कोई, कोई एक ओनर नहीं हो सकता है। इसको आप कैसे समझ सकते हैं, जैसे कि अगर किसी ने हॉस्पिटल बना दिया, किसी एक आदमी ने यहाँ पे हॉस्पिटल बना दिया, तो हॉस्पिटल तो उस आदमी का है, लेकिन भलाई क्या हो रहा है, भलाई पूरे मैनकाइंड का हो रहा है, उसमें काफ़ी लोगों का इलाज हो रहा है, तो एक टाइप से भलाई मैनकाइंड का हो रहा है। तो एक टाइप से जैसे ही जैसे वैसे ही अगर कोई इंडस्ट्री है तो एक टाइप से लोगों को जॉब्स प्रोवाइड कर रही है, किसी का मतलब सोसाइटल स्टेटस या इकोनॉमिक स्टेटस ऊपर कर रहा है, तो एक टाइप से ये दिस इज गॉड गिफ्ट और ये किसी एक का नहीं हो सकता। उनका मानना था कि इवन दो ये जो आदमी है, जो एम्प्लॉयर है, ये इसका लीगली ओनर है, लेकिन मॉरली जो काम कर रहे हैं, जो वर्कर्स हैं, वो मॉरली इस चीज़ को ओन कर रहे हैं। तो मतलब एक टाइप से ट्रस्ट है, ट्रस्ट है मतलब जो एम्प्लॉयर है उसको ओनर नहीं मानना चाहिए, उसको मानना चाहिए कि वो एक टाइप से इस प्रॉपर्टी का ट्रस्टी है वो। उसी तरह से आप जो एम्प्लॉयर एम्प्लॉइज जो उसमें काम कर रहे हैं उनको मानना चाहिए कि ये आपका, ये आपका ही स्कूल है, ये आपका ही फैक्ट्री है, ये आपका ही कंपनी है और आप उसके को-ओनर हैं। अगर आप ऐसे सोचिएगा तो उन दोनों के बीच में इनहेरेंटली कोई कॉन्फ्लिक्ट होगा नहीं। लेकिन क्योंकि वो उनका सोच बहुत ही प्रोग्रेसिव था, तो उन, उन्होंने इन, इस बात में आप इसको इक्वेट नहीं करिएगा यूनिटरी पर्सपेक्टिव से। इन्होंने और भी दो चार चीज़ें बोली हैं, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि इन्होंने बोला है कि हाँ, Gandhi ji not only endorse the workers right to adopt the method of collective bargain but also actively supported it. उन्होंने बोला कि कलेक्टिव बार्गेन, जैसे अगर वर्कर्स हैं तो उनको अगर वेज इंक्रीज करना है तो उनको कलेक्टिव बार्गेन करना चाहिए, एक साथ मिलके वो जो एम्प्लॉयर के साथ बार्गेन करिए कि हाँ हमको दस, जैसे अभी बताया हमने कि दस हज़ार वेज इंक्रीज करना है, तो एक टाइप से ये this is the best method और इसको कोई भी इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट सॉल्व करने का बहुत ही अच्छा तरीका है और इसको सपोर्ट भी किया है। और ये आप हिस्ट्री में पढ़िएगा भी तो गांधी जी ने इसको फॉलो भी किया है, अगर कहीं-कहीं स्ट्राइक्स हुए भी हैं तो गांधी जी गए भी हैं, कलेक्टिव बार्गेन किए भी हैं, उस स्ट्राइक का रिजोल्यूशन भी दिए हैं। तो ये आप हिस्ट्री पढ़िएगा तो इसके बारे में डिटेल जानेंगे भी तो आपको ज़्यादा अच्छे से वो दिमाग में बैठ जाएगा। यहाँ पे आपको कीवर्ड्स का ध्यान देना है, जैसे ट्रस्टीशिप, ट्रस्टीशिप जैसे ही आता है तो आपको महात्मा गांधी नाम याद आ जाना चाहिए। जैसे अगर उसमें प्रिंसिपल की बात होगी तो जो गांधी जी का प्रिंसिपल था नॉन वायलेंस, नॉन पोजिशन, तो यहाँ पे एक ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात हो जाती है नॉन पोजिशन। जैसे मैंने बोला कि एम्प्लॉयर को इसका ओनर नहीं मानना चाहिए, एम्प्लॉयर को मानना चाहिए कि वो ट्रस्टी है इस फैक्ट्री का। ऐसे ही क्वेश्चंस भी हैं, जैसे ये क्वेश्चंस है स्ट्राइक के बारे में महात्मा गांधी का क्या ओपिनियन था, तो ये आप सॉल्व कीजिए, ये सॉल्व कीजिएगा तो और भी आपको जानकारी मिलेगा इस थ्योरी के बारे में या फिर इस अप्रोच के बारे में। अब आगे चलते हैं human relations approach. Human relations approach एक टाइप से बोल सकते हैं जो एचआर डिवीजन होता है हर सारे कंपनियों में, और एचआर डिवीजन जो अप्रोच लेके आते हैं अपने कंपनी में, तो उसी को एक टाइप से बोल सकते हैं कि वो, वो ह्यूमन रिलेशंस का अप्रोच यूज करते हैं। लेकिन वो आपको जैसे मैंने बोला कि एग्जैक्टली अगर किसी चीज़ से मीनिंग इक्वेट भी हो रहा है तो आपको खुद से इक्वेट नहीं करना है, जो साइंटिस्ट ने बोला है, जो उन्होंने प्रोपाउंड किया है, आपको वही कीवर्ड्स यूज करने हैं। तो in words of Keith Davis, Keith Davis उस, उसके एक बहुत बड़े प्रोपाउंडर माने जाएंगे इस अप्रोच के। तो उनके वर्ड्स में क्या है कि the the integration into the work situation that motivates them to work productively. यहाँ पे देखिए वर्क टुगेदर प्रोडक्टिवली एक ये कीवर्ड हो गया आपका, cooperatively and with the economic, psychological and social satisfaction. तो देखिए एक मैं एग्जांपल देता हूँ, अगर आप कभी प्राइवेट कंपनी के बारे में, अ, ये कोई भी इंटरव्यू में गए होंगे तो सबसे पहला जो एचआर डिवीजन का बहुत ही ज़्यादा हिट और बहुत ही ज़्यादा एकदम पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि how are you a group player, आप ग्रुप प्लेयर हैं कि नहीं।
ना, मतलब आप ग्रुप में वर्क कर सकते हैं या नहीं। इसी से, इसी वर्ड से ही आपका एक ये एचआर ह्यूमन रिलेशन के क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं कि इनका बहुत ही ज़्यादा ये मानना है, इस थ्योरी को जो भी प्रोपाउंड कर रहे हैं वो ये मान रहे हैं कि ह्यूमन एक टाइप से सोशल एनिमल टाइप के हैं, तो उनको ग्रुप में रख के अगर काम करवाया जाए तो ज़्यादा प्रोडक्टिव होंगे, अगर साथ में कोऑपरेट करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव होंगे, और साथ ही साथ उनका इकोनॉमिक साइकोलॉजिकल यानी उनको इकोनॉमिकली प्रॉफिट तो मिलेगा ही, साथ ही साथ वो सोसाइटी से जो इंटरेक्शन होगा या फिर उनका दिमागी स्थिति साइकोलॉजिकल साइकोलॉजिकली भी वो ज़्यादा से ज़्यादा हैप्पी रहेंगे। तो एक टाइप से ये आपका एचआर अप्रोच इन क्रक्स हो गया। आपको ये सारे वर्ड्स पढ़ लेने हैं, एफ डब्ल्यू टेलर ने क्या बोला है ये भी पढ़ लेना है, एल्टन मायो ने क्या बोला है वो भी पढ़ लेना है, और साथ ही साथ आपको ये भी पढ़ लेना है कि कीथ डेविस ने जो बोला है कि गोल ऑफ ह्यूमन रिलेशन, तो वो क्या है, to get people to produce, मतलब लोगों से काम करवाना है, उनसे प्रोड्यूस करवाना है। तो ये तीन, ये एक टाइप से प्रिंसिपल एक टाइप से हो गए। तो ये आपको पता होने चाहिए भाई, आप देखते ही बता दें, क्योंकि इस इन सब पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। These are very important, और ये आपको पूछा जाएगा कि according to Keith Davis the goal of human relations are, और उसके बाद तीन ऑप्शन दे देगा और बोलेगा कि इसमें कौन सा करेक्ट है। तो आपका जैसे मैंने बताया जो प्रिंसिपल यही है कि हाँ एचआर डिवीजन का क्या है, तो वो लोग प्रोपाउंड कर रहे हैं कि ग्रुप में काम करो, ग्रुप प्लेयर बनो, ऐसा ही वो लोग कभी भी एचआर डिवीजन में के आप इंटरव्यू में जाइएगा तो ऐसा नहीं बोलना है कि हाँ हम तो अकेले काम करते हैं, आप अकेले काम करते हैं, ये सब बोलिएगा तो आपका इंटरव्यू में सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि उनका वही अप्रोच ही है। उनका अप्रोच है कि लोगों को ग्रुप में काम करवाएंगे तो ज़्यादा प्रोडक्टिव होगा, ज़्यादा इकोनॉमिक होगा, और साथ ही साथ जो काम करेंगे उनको भी तीनों तरह से इकोनॉमिक, साइकोलॉजिकल और सोशल सेटिस्फैक्शन मिलना ही है। क्रिटिसिज्म भी इसका यही है। क्रिटिसिज्म ये है कि ये इंकरेज करता है डिपेंडेंसी, मतलब आपको जो है आप ग्रुप में काम कर रहे हैं तो हो सकता है कि आप एक टाइप से डिपेंडेंट हो गए एक आदमी के ऊपर जो आपके साथ काम कर रहा है कि हाँ वो आपको काम करके देगा तभी हम आगे बढ़ सकते हैं, या फिर आपको एक ही चीज़ का नॉलेज हो गया, स्पेशलाइजेशन हो गया, थोड़ा बाकी जो चीज़ है उसके लिए आप उस पर डिपेंडेंट हैं, तो ये एक टाइप से क्रिटिसिज्म हो गया। डिस्करेजेस आपको एक टाइप से हीरो बनने से रोकता है, मतलब एक ग्रुप में आप काम कीजिए, इंडिविजुअली हीरो मत बनिए, आप ग्रुप के हीरो नहीं बन सकते, ग्रुप में जो भी हैं सबको इक्वली इंपॉर्टेंस मिलना चाहिए।
और इग्नोर्ड द इम्पोर्टेंस ऑफ, ये ignored the importance of technology and culture in the industry. ये अभी के जो एचआर हैं वो लोग ऐसा नहीं है कि इग्नोर करते हैं टेक्नोलॉजी और कल्चर, लेकिन क्योंकि ये हमारा ह्यूमन रिलेशन अप्रोच है, जैसा कि मैंने बताया, इसको समझने के लिए हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं, लेकिन जो आपका वर्ड्स लिखा हुआ है उसको आपको एग्जैक्टली याद करना है। तो अगर आ गया कि HR approach ignored the importance of technology and culture in the industry, तो ये आपको टिक करना ही करना है। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है सिस्टम्स अप्रोच। तो सिस्टम्स अप्रोच है क्या? सबसे पहले तो जान लेते हैं सिस्टम्स अप्रोच। सिस्टम अप्रोच जब आया तो लोग पागल हो गए एक टाइप से, सारे जितने भी सब्जेक्ट्स थे ना, सबके लोग सिस्टम्स अप्रोच फॉलो करना शुरू कर दिए। सिस्टम अप्रोच बोलता है कि कोई भी एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, लेट से कि एक कंप्यूटर है, या फिर लेट से कि एक ट्री है, एक पेड़ है, तो इसको समझना है कि ये पेड़ कैसे काम कर रहा है। तो पेड़ कैसे काम कर रहा है, अगर कोई कॉम्प्लेक्स सिस्टम है उसको समझना है तो उसको आप छोटे-छोटे सब टॉपिक्स में डिवाइड कर दीजिए। तो ट्री को डिवाइड किया तो क्या मिला, ब्रांचेज हैं, लीव्स हैं, या फिर ट्रंक है। तो ये सारे हैं, ये ऐसे ही ये एक टाइप से सब टॉपिक्स हो गए या रूट है, और इन इनके बीच में इंटरेक्शन हो रहा है कुछ, और ये एक कोई इन्वायरमेंट या कोई सिस्टम में काम कर रहे हैं और उससे कुछ आउटपुट निकल रहा है। मतलब ये अगर पेड़ समझना है तो उसको सब टॉपिक्स में डिवाइड कीजिए और उनके बीच में जो इंटरेक्शन है उसको समझिए और उसका जो आउटपुट निकल रहा है उससे आपको समझ में आ जाएगा। तो ये जो अप्रोच लोग फॉलो करते हैं उसको अगर कोई भी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है उसको अगर डिवाइड कर रहे हैं छोटे-छोटे भागों में, तो एक टाइप से आप बोल सकते हैं वो सिस्टम्स अप्रोच फॉलो कर रहे हैं। वो अभी भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत जगह आप देखिएगा, बहुत सा, सारे साइंटिफिक जो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब जो माना जाता है कि साइंटिफिक सब्जेक्ट्स है उसमें ज़्यादा यूज होता है ये। तो इवन दो ह्यूमनिस्ट सब्जेक्ट्स में भी जब ये नया नया अप्रोच आया ना, तो ह्यूमनिस्ट सब्जेक्ट में भी ये अप्रोच को लगाना शुरू कर दिया गया। जैसे कि अगर ह्यूमन बिहेवियर है तो लोग ये भी डिफाइन करने लगे कि आदमी ऐसे क्यों काम कर रहा है, तो उसको भी सब टॉपिक्स में डिवाइड कर दिया कि हाँ आदमी ये ये फैक्टर्स हैं और ये ये बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, इसके कारण ये बिहेवियर आ रहा है। तो ये आपका सिस्टम्स अप्रोच मैंने जितना भी सिंप्लीफाइड वे में समझाना था वो समझा दिया। अब देखते हैं इसमें इंपॉर्टेंट क्या है इसके प्रोपाउंडर। देखिए इसमें दो मॉडल्स हैं, क्योंकि सिस्टम अप्रोच है तो वो मॉडल डेवलप करेंगे। तो सिस्टम्स अप्रोच में यूजुअली अगर देखा जाए तो आई I L S का जो मॉडल है और डनलप का जो मॉडल है, दोनों ही सिस्टम्स अप्रोच है। लेकिन जब भी आपको सिस्टम्स अप्रोच बोला जाएगा तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट समझना है कि इस मॉडल के बारे में बात किया जा रहा है। आपको बाय डिफ़ॉल्ट ये नहीं समझना है, क्योंकि कुछ चीज़ें जो है वो चली आती है, हिस्ट्री से जो पढ़ते आ रहे हैं वो चली आ रही है, उसको आपको चेंज नहीं करना है। उसको ये नहीं बोलना है कि हाँ सिस्टम्स अप्रोच तो ये भी है तो इसको हम क्यों नहीं बोल रहे हैं सिस्टम्स अप्रोच। कुछ एक टाइप से वो डेवलप हो गया कोई भी सब्जेक्ट में, उसको आपको उसी तरह से पढ़ना पड़ेगा। तो डनलप्स का जैसे मैंने बताया, इन्होंने भी उसी तरह से बांटा। जैसे अगर कोई भी इनका मेन फोकस था कि कंपनी में कैसे रूल्स बनाए जाएं, रूल्स जो बनते हैं कंपनी में, जैसे मैनेजमेंट है, एक वर्कर है, तो इनको किस तरह से रूल्स इन रूल्स इन पे लगे कि मैक्सिमम या फिर Industrial relation में जो हार्मनी का जो हमने देखा था एस्पेक्ट वो बने। तो इनका ये था जो रूल्स होने चाहिए वो फंक्शन होंगे। अगर किसी जो, जो भी अगर मैथ्स के हैं तो उनको समझ में आएगा कि फंक्शन है। तो रूल्स आर फंक्शंस ऑफ, देखिए यहाँ पे ये कीवर्ड्स हैं, इसको को कभी आप बदलिएगा नहीं। अगर इन्होंने एक्टर्स बोला है तो आपको एक्टर्स ही बोलना है। अगर देखिएगा सेम चीज यहाँ जो एक्टर्स है उसको यहाँ पार्टीज बोल दिया गया है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये पार्टीज वर्ड आप यहाँ यूज करिएगा। ये एक्टर्स का जब भी बात होगा तो आपको समझ जाना है कि डनलप्स मॉडल है। तो और ये दूसरा हो गया एनवायरमेंटल, तो ये बोल रहे हैं कि जो रूल्स हैं वो फंक्शन है, यानी जो ये जो एक्टर्स हैं, एनवायरनमेंट है, जैसे ये मैंने बोला कि कंपोनेंट्स हैं, ये, ये कंपोनेंट्स के बीच में जो इंटरेक्शन है उसका रिजल्ट क्या है, रूल्स हैं। तो रूल्स किस टाइप के, तीन टाइप के रूल्स हैं इन्होंने बताया, एक तो सब्सटैंटिव रूल, एक प्रोसीड्योर रूल और फिर rules related to administration and enforcement. तो यहाँ हम लोग जब भी डिस्क ये मैं डिस्कस कर रहा हूँ तो इसके साथ साथ I L S, I I L S model को भी साथ साथ डिस्कस कर दे रहा हूँ ताकि आपको इजी हो दोनों याद करने में और दोनों में कभी कंफ्यूजन ना हो। अगर आ गया कि हाँ पार्टीज किस मॉडल में है और ऑप्शन आ गया डनलप या आई I L S और उधर नीचे दे दिया गया बोथ, तो आपको कंफ्यूजन ना हो, इसलिए मैंने ये दोनों एक साथ डिस्कस किया क्योंकि बहुत सिमिलर है, बहुत कंफ्यूजन हो सकता है उसको आपको। तो ये देखिए International Institute of Labour Studies ने इसको डेवलप किया और इसमें भी देखिए जैसे इसमें चार एक्ट, चार जो मैंने बोला सब टॉपिक्स, इनके इंटरेक्शन का रिजल्ट है रूल्स, वैसे ही यहाँ भी बोला गया है रूल्स है वो रिजल्ट है पार्टीज, इन्वायरमेंट एंड प्रोसेसेस का। यहाँ पे क्या रिजल्ट है, rules are result of actors, environment and ideology. तो रूल्स तो हम देख लिया कि रूल्स इसमें यहाँ पे देखिए तीन टाइप के रूल्स का बात किया गया है, एक तो सब्सटैंटिव रूल, एक प्रोसीड्योर और एक रूल्स रिलेटेड टू एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ पे क्या है, रूल का दो टाइप का ही रूल बात किया गया है, लेकिन यहाँ पे एक चीज और ऐड की गई है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये इससे अलग है थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ पे रूल्स तो उन्होंने बात कर दी थी लेकिन उनका बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म आया कि रूल्स तो आपने बात कर दी लेकिन रूल्स बनाने के लिए भी अथॉरिटी भी तो हो सकता है, हो सकता है एम्प्लॉयर खुद से रूल बना रहा है, या फिर एम्प्लॉयर और एम्प्लॉई मिल के रूल बना रहे हैं, या फिर एम्प्लॉयर एम्प्लॉई और गवर्नमेंट तीनों मिलके रूल बना रहे हैं। तो ये जो जब पहला होगा तो उसको मोनोपोलिस्टिक बोलेंगे, अगर दूसरा है केस एम्प्लॉयर एम्प्लॉई दोनों मिलके बना रहे हैं तो उसको ड्यूअलिस्टिक और फिर प्लूरलिस्टिक बोलेंगे। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा समझने का नहीं ज़रूरत है इसमें कि बहुत ज़्यादा डिटेल में समझना है आपको। मेन क्या है इसमें, इसमें आपको ये कीवर्ड्स याद होने चाहिए। आपको पूछा जा सकता है कि हाँ, which of the following type of rules are propounded by Dunlop, तो इसमें ये दे दिया गया, ये दे दिया गया, ये दे दिया गया, दे दिया गया, एक में ऑप्शन वन, ऑप्शन टू, ऑप्शन थ्री, एक में ऑल ऑफ द अबव, तो आपको सेलेक्ट करना है ऑल ऑफ द अबव। वहीं अगर आई I L S का बात होगा तो रूल्स देखिए ये बस दो ही कर रहे हैं, ये तीसरा टाइप का रूल्स को प्रोपाउंड नहीं कर रहे हैं वो। तो वो अब क्वेश्चन ये भी आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये वर्ड क्या है, सब्सटेंशियल और प्रोसीड्योर रूल्स होते क्या हैं। तो आप देखिए ये मैंने नीचे क्वेश्चन में दे दिया है, आप खुद से जाइए इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे से नॉलेज हो जाएगा कि हाँ ये रूल्स किस टाइप के हैं। और ये क्वेश्चन को आप सॉल्व करके नीचे कमेंट कीजिए, और नेक्स्ट लेक्चर में तो हम डिस्कस करेंगे ही, तो नेक्स्ट लेक्चर में जब डिस्कस करेंगे तो एक टाइप से आपका रिवीजन भी हो जाएगा और साथ ही एडिशनल नॉलेज भी मिल जाएगा। तो एक्टर्स क्या हो गए, एक्टर्स एक टाइप से मैनेजमेंट यूजुअली वर्कर्स और गवर्नमेंट। सेम यहीं पे भी है parties, employer, workers and state, लेकिन वही है आपको जैसे वो चॉइस ऑफ द वर्डिंग्स जो है वो उसका आपका ध्-, उसका ध्यान रखना है आपको। अब इन्वायरमेंटल कंटेक्स्ट का बात करते हैं। तो इन्वायरमेंटल कंटेक्स्ट का जब भी बात होगा तो यहाँ देखिए इनका बहुत ही नैरो अप्रोच था इन्वायरमेंटल कंटेक्स्ट का। इन्होंने बस टेक्नोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक लिया था, मार्केट का लिया था, और ये सारे जो है ना टर्म्स, ये मैं जब नेक्स्ट में क्वेश्चंस डिस्कस करूँगा तो ये आपको डिटेल में अच्छे से समझा के डिस्कस करूँगा। मैं सिर्फ अभी मेरा फोकस है आपको डिफरेंस बता देना और जो कीवर्ड्स है उसका नॉलेज बता देना, क्योंकि बहुत ज़्यादा भी अगर कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगा तो उसको ग्रास्प करने में आपको दिक्कत होगी। तो आपको अभी मेन एम है कि देखिए यहाँ पे देखिए ये इकोनॉमिक बोल दिया तो इकोनॉमिक में आपका दोनों चीज़ आ जाएगा, मार्केट एंड बजटरी कंस्ट्रेंट्स तो आएंगी ही, उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें इकोनॉमिक में आ सकती है, सोशल है, कल्चरल है, तो ये बहुत ज़्यादा ब्रॉड है, इकोनॉमिक, सोशल, कल्चरल, पॉलिटिकल, और ये आपको याद करना भी बहुत आसान है, ठीक है। तो ये आपको याद हो जाएगा, ये आपको याद करने में मेहनत लगेगी, तो इसको आप तीन चार बार पढ़िए। आइडियोलॉजी, एक टाइप से आइडियोलॉजी जो आदमी का होता है, जो हमने पहले भी डिस्कस किया कि sets of ideas and beliefs है, तो एक्टर्स के बीच में अगर आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट है, लेट से कि हाँ जो वर्कर्स हैं उनका कुछ और आइडियोलॉजी है और जो मैनेजमेंट है उसका कुछ और आइडियोलॉजी है, तो इनहेरेंट का अगर कॉन्फ्लिक्ट है तो उसका इम्पैक्ट पड़ेगा ही। तो इन्होंने इसको, इसको इंक्लूड किया है, लेकिन यहाँ देखिए आइडियोलॉजी को एक्सक्लूड कर दिया गया है और उसके जगह पे आपका क्या इंक्लूड किया गया है, process. This is the process of, अगर दोनों में मिसमैच हो रहा है, अगर वर्कर और एम्प्लॉइज में कोई कन्फ्लिक्ट हो रहा है तो दोनों के बीच में सॉल्यूशन कैसे बनाया जाए, तो उसके लिए है आप निगोशिएशन फॉलो कर सकते हैं, कोलैबोरेशन फॉलो कर सकते हैं या फिर रिजोल्यूशन। तो ये सारे कीवर्ड्स देखिए जो जिनका ऑप्शनल है उनको बहुत ही डिटेल में पूछा जाता है मेंस में, ये लिखा भी, लिखना भी पड़ता है उसको कि हाँ भाई प्रोसेसेस के बारे में लिखिए और उसमें आप दो सौ वर्ड लिखिए, प्रोसेसेस जो आई I L S model का है उसका प्रोसेसेस के बारे में लिखिए। तो सिर्फ यही तीन वर्ड्स पे आपको, अ, बहुत ज़्यादा थ्योरी लिखना होगा। हो सकता है आपको कहीं आप पढ़ने जाए तो वहाँ आपको सिर्फ प्रोसेसेस के बारे में ही एक घंटा दो घंटा बताया जाए, लेकिन उसका ज़रूरत नहीं है बिल्कुल इस एग्जाम में। आपको बस ये कीवर्ड्स आपको पता होने चाहिए कि हाँ ये कीवर्ड्स हैं, तो आपको कीवर्ड्स ही आइडेंटिफाई करने के लिए इसी पे आपका ऑब्जेक्टिव बन ही सकता है। तो ये सारे डिस्कशंस तो हो गए, ये दोनों थ्योरीज के बीच में हमने कंपेयर करके भी देख लिया। तो एक देखिए एक नीचे क्वेश्चंस भी मैंने दे दिया है, आई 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 I L S पे हमने क्वेश्चन भी दिया है, आप नीचे चेक भी कर सकते हैं, या फिर हो सकता है ऊपर है, जैसे ये देखिए कि हाँ आई I L S कौन सा रिपोर्ट निकालता है, I L I L S was established by I L O और नॉट. तो इसको सॉल्व कीजिए, इसको सॉल्व करिएगा तो बहुत चीज़ें आपको इस इंस्टीट्यूट के बारे में पता भी चलेंगी। तो अब इसका क्रिटिसिज्म देख लेते हैं। क्रिटिसिज्म बस यही है कि पहले इन्होंने मॉडल दिया था, उसमें कुछ इंप्रूवमेंट करके आईआईएलएस ने मॉडल निकाला तो एक दो जो चीज़ें जो क्रिटिसिज्म जो इसमें इम्प्रूवमेंट कर दिया गया है उसको हटा दिया जाए तो दोनों में सेम क्रिटिसिज्म होगा। तो एक क्या है, ये इन्होंने अथॉरिटीज़ के बारे में डिस्कशन कर दिया है, तो ये एक टाइप से वो अगर कोई क्रिटिसिज्म होगा डनलप का तो उसको उसमें ये हटा देंगे, और साथ ही इन्होंने कैसे उसका सॉल्यूशन किया जाए कॉन्फ्लिक्ट का उसके बारे में प्रोसेसेस को भी डिस्कस किया है, तो वो अगर क्रिटिसिज्म है तो वो भी हटा दीजिए, तो वो आपका एक टाइप से क्रिटिसिज्म फुल हो जाएगा। और ये आपके क्रिटिसिज्म है, ये आपको अच्छे से पढ़ लेना है। जैसे he has not given adequate attention to the conflict aspect, जैसे देखिए यहाँ कॉन्फ्लिक्ट एस्पेक्ट को उन्होंने एडिक्वेट अटेंशन नहीं दिया है, लेकिन यहाँ पे देखिए कॉन्फ्लिक्ट एस्पेक्ट को अटेंशन दिया गया और उसको उसका सॉल्यूशन बनाने के लिए वो प्रोसेसेस के बारे में भी डिस्कशन हुआ है, तो ये इसका क्रिटिसिज्म हो जाएगा, लेकिन ये इसका क्रिटिसिज्म नहीं होगा। दे बोल दिया जाएगा कि I L model gives has not given adequate attention to the conflict aspect of the industrial relation, तो वो गलत है स्टेटमेंट। तो और उसके बाद क्या बोलते हैं, Dunlop has emphasized on the role of three groups of actor in combination in the formula of the rules. जैसे इन्होंने बोला कि तीन एक्टर्स के बारे में और तीनों को कंबाइंड उन्होंने बताया कि ये तीन एक्टर्स काम कर रहे हैं, लेकिन काफी इंस्टेंसेस में जो रूल बनाए जाते हैं वो डिसीजन ऑफ वन एक्टर होते हैं, जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया। हो सकता है कि रूल एम्प्लॉयर ही बना दे अपने अथॉरिटी से, तो वो मोनोपोलिस्टिक रूल होगा, वो तीनों के इंटरेक्शन का तो रिजल्ट नहीं है। तो एक टाइप से ये इसका क्रिटिसिज्म है, लेकिन ये इसका क्रिटिसिज्म नहीं है। बाकी जो दो क्रिटिसिज्म है वो आप पढ़ लीजिए, साथ ही साथ ये क्वेश्चंस भी हैं उसको आप सॉल्व कर लीजिए। और नेक्स्ट लेक्चर में हम बहुत ही briefly development of industrial relation in India को बहुत ही ब्रीफली देखेंगे, एक टाइप से ओवरव्यू देखेंगे। और उसके बाद फिर हम लोग जैसे एक हो गया आपका एम्प्लॉयर, तो एम्प्लॉयर का जो एसोसिएशन है उसको डिस्कस करेंगे। फिर आपका हो गया क्या, एम्प्लॉइज, तो एम्प्लॉइज एसोसिएशन यानी यूनियनिज्म, उसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद आ जाती है गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट तो पूरा डिस्कस करना ही है। लेबर लॉ गवर्नमेंट ने जो लॉज बनाए हैं वो तो आपका यहाँ से ही चल शुरू होगा। और अभी भी हम लोगों ने कुछ कुछ बातें की हैं, वो अभी डेवलपमेंट पढ़ेंगे तो उसमें भी बातें होंगी। और ये हमेशा एक टाइप से चलते रहने वाला टॉपिक है। और जब लेबर लॉज पढ़ेंगे हम और social security पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो आपका काम क्या है, आपका काम ये है कि ये क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, इससे नोट्स बना लेना है। जो लोग कमेंट करके सारे आंसर सही देंगे उसको नेक्स्ट डिस्कशन में उनका नाम भी लेंगे और उनको ये नोट्स प्रोवाइड भी कराएंगे उनको। और साथ ही साथ जो आंसर आपका रहेगा उसको नीचे कमेंट करना भूले नहीं। Thank you very much.